गाइस, अगर आपको एक OTG लेना है और आपका बजट है पाँच हज़ार रुपये के नीचे तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, पाँच हज़ार रुपये के नीचे top 5 best OTGs कौन से हैं आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। किस तरीके का कुकिंग आप इसमें कर सकते हो, खरीदने से पहले किन किन बातों का ध्यान आपको रखना है, सब कुछ आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। सो आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको OTG से रिलेटेड और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो विदाउट टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो make sure to subscribe this channel and hit the bell icon, क्योंकि होम अप्लायंस और किचन अप्लायंसेस से रिलेटेड ऐसे वीडियोस मैं लाता रहता हूं। गाइस, अगर आप एक OTG खरीद रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि एक OTG में हम सिर्फ ग्रिलिंग, बेकिंग और रोस्टिंग जैसे काम ही कर सकते हैं, जैसे केक बनाना हो, पिज्ज़ा बनाना हो या फिर तंदूर कबाब वगैरह बनाना हो, ये सब काम हम एक OTG में कर सकते हैं। लेकिन सिंपल कुकिंग, रीहीटिंग और डीफ्रॉस्टिंग जैसे काम, यानी फ्रिज में रखे खाने को गर्म करना, सिंपल कुकिंग रेसिपीज तैयार करना, ये सब काम हम एक OTG में नहीं कर सकते। इन सब के लिए आपको एक सोलो माइक्रोवेव ओवन लेना पड़ेगा। और अगर आप सिंपल कुकिंग, रीहीटिंग, डीफ्रॉस्टिंग के साथ साथ बेकिंग, ग्रिलिंग, रोस्टिंग भी करना चाहते हो तो उसके लिए आपको एक कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन लेना पड़ेगा। कन्वेक्शन ओवन के ऊपर भी मैंने रिसेंटली एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक आपको आई बटन पे दिख रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक डाल दूंगा। गाइस, आज हम जितने भी OTGs के बारे में बात करने वाले हैं वो पाँच हज़ार रुपये के नीचे या फिर पाँच हज़ार रुपये के अराउंड अवेलेबल है। सो इस बात को ध्यान में रखते हुए एक छोटा सा बाइंग गाइड मैं आपको दे देता हूँ ताकि आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से एक OTG चूज कर पाओ। सबसे पहले कैपेसिटी की बात करें तो इस बजट में हम 16 लीटर और 19 लीटर से लेकर के 30 लीटर और 40 लीटर के साइज में भी OTG ले सकते हैं। अगर आप सिंगल हो या फिर दो लोगों की आपकी फैमिली है तो 16 लीटर का एक OTG आपके लिए सही रहेगा। दो से तीन लोगों के फैमिली के लिए 19 लीटर, चार से पाँच लोगों की फैमिली के लिए 30 लीटर और छः से सात लोगों की फैमिली के लिए 40 लीटर का एक OTG सही रहेगा। इसके अलावा क्या-क्या फंक्शंस और एक्सेसरीज OTG के साथ प्रोवाइड किया जा रहा है उसको भी ध्यान में रखना चाहिए, जैसे हीटिंग मोड्स कितने हैं, टेम्परेचर रेंज कितना है, कुछ यूजफुल एक्सेसरीज जैसे grill rack, baking tray, grill and bake tong, ये सब है या नहीं है ये भी चेक करना मत भूलिएगा। और मोटराइज्ड रोटिसरी काफ़ी एक यूजफुल फंक्शन होता है जो ग्रिलिंग के टाइम इवन हीट डिस्ट्रीब्यूशन में मदद करता है। सो ये फंक्शन है या नहीं ये भी ध्यान में रखिएगा। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि 16 लीटर मॉडल में आपको ये फंक्शन देखने को नहीं मिलेगा, बाकी मॉडल्स में ये फंक्शन मौजूद है। एक एलईडी लाइट अगर OTG के अंदर हो तो वो काफ़ी यूजफुल होता है, क्योंकि OTG के अंदर लाइट होने से कुकिंग को आप बाहर से ही ऑब्जर्व कर सकते हो। और गाइस, बजट कम है इसका मतलब ये नहीं कि किसी भी लोकल ब्रांड का OTG आप खरीद लो। जितने भी मॉडल्स आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो सारे के सारे वेल एस्टेब्लिश ब्रांड्स की तरफ से आते हैं जो अपने प्रोडक्ट के साथ अच्छी खासी वारंटी और सर्विस प्रोवाइड करती है। और हाँ गाइस, एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपके घर में बच्चे हैं तो OTG में कुकिंग करते टाइम बच्चों को जितना हो सके दूर रखिएगा, क्योंकि ज़्यादा देर तक चलने के बाद OTG बाहर से काफ़ी गर्म हो जाता है। सो इस बात को ध्यान में रखिएगा। सो गाइस, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, अंडर 5000 या फिर अराउंड 5000 अगर आपका बजट है तो आपका मनपसंद OTG आपको आज इसी वीडियो में मिलेगा। सो चलिए आज के हमारे top 5 OTGs को वन बाई वन देख लेते हैं।
हमारे लिस्ट में नंबर फाइव पे जो ओटीजी है वो आता है बजाज की तरफ से। इसकी कैपेसिटी है 16 लीटर, 1200 वाट के इसका पावर है। इसकी बॉडी स्टेनलेस स्टील की बनी है। इसका डोर सेक्शन टेम्पर्ड ग्लास से बना है। कंट्रोल पैनल की बात करें तो इसका टेम्परेचर कंट्रोल नॉब में जीरो से लेकर 250 डिग्री सेल्सियस तक रेंज है। जीरो से लेकर 60 मिनट तक का टाइमर कंट्रोल नॉब है with auto shut off feature. ऊपर और नीचे दोनों तरफ हीटिंग एलिमेंट्स मौजूद है। तीन डिफरेंट मोड्स के जरिए आप हीटिंग एलिमेंट को ऑपरेट कर सकते हो। पहला है टॉप हीटिंग एलिमेंट मोड, जिसमें सिर्फ टॉप हीटिंग एलिमेंट को ऑन करके आप अपने खाने को सिर्फ ऊपर की तरफ से हीट कर सकते हो। दूसरा है बॉटम हीटिंग एलिमेंट मोड, जिसमें आप सिर्फ बॉटम हीटिंग एलिमेंट को ऑन करके अपने खाने को नीचे की तरफ से हीट कर सकते हो। और तीसरा है बोथ एलिमेंट मोड, जिसमें दोनों ही हीटिंग एलिमेंट को आप ऑन करके कुकिंग कर सकते हो। गाइस, इसमें मोटराइज रोटिसरी का फीचर नहीं है, लेकिन रोटिसरी रॉड इसके साथ प्रोवाइड किया जाता है, जिसको आप विदाउट रोटेशन इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा इसके साथ baking tray, baking tray tong, crumb tray और बारबेक्यू ट्रे प्रोवाइड किया जाता है। इसके अंदर कोई बल्ब नहीं है। गाइस, ये ओटीजी आपको तीन हजार सात सौ चालीस रुपए में दो साल की वारंटी के साथ मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, don't forget to check it out. हमारे लिस्ट में नंबर फोर पे है Pigeon by Stovekraft OTG. ये भी 16 लीटर का है, 1280 वाट का ये ओटीजी है। इसे कंट्रोल पैनल की तरफ नजर डाले तो 100 से लेकर के 250 डिग्री सेल्सियस तक एडजस्टेबल टेम्परेचर नॉब है। 0 से 60 मिनट तक का टाइमर देखने को मिलता है with auto shut off feature and alarm, यानी टाइमर कंप्लीट होने के बाद ऑटोमेटिकली बंद तो हो ही जाएगा, साथ ही साथ एक अलार्म भी बज जाएगा। इसके हीटिंग एलिमेंट की बात करें तो नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ दो और दो चार हीटिंग एलिमेंट मौजूद हैं और इन हीटिंग एलिमेंट्स को एक साथ और सेपरेटली ऑन करने के लिए चार डिफरेंट मोड्स भी कंट्रोल पैनल में अवेलेबल हैं। एक्सेसरीज की बात करें तो एक बारबेक्यू रैक, एक कम ट्रे, एक पैन हैंडल और एक स्कीवर रॉड आपको इसके साथ मिल जाएगा। इसमें मोटराइज रोटिसरी नहीं है और ओटीजी के अंदर कोई लैंप भी नहीं है। ये ओटीजी फिलहाल आपको three thousand four hundred and eighty nine rupees में एक साल की वारंटी के साथ मिल जाएगा। ना कोई सो फार 16 लीटर के दो मॉडल्स मैं आपको दिखा चुका हूँ और दोनों ही मॉडल्स चार हजार रुपए के नीचे अवेलेबल है, जो ऑलमोस्ट सेम फीचर के साथ ही आते हैं। अगर आपका बजट चार हजार रुपए के नीचे है तो आप इन दोनों को जरूर चेक कीजिए, लेकिन मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि आप अपना बजट थोड़ा और बढ़ा लो और पाँच हजार रुपए के अराउंड एक ओटीजी खरीदो, ताकि एक ओटीजी का बेस्ट एक्सपीरियंस आपको मिल सके। फिलहाल आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इन दोनों से भी बेहतर ओटीजीज कौन से हैं। मूविंग ऑन, हमारे लिस्ट पे नंबर थ्री पे है ऊषा की तरफ से 19 लीटर का ओटीजी। ये 1380 वाट का ओटीजी है। इसकी बॉडी स्टेनलेस स्टील की बनी है। इसके कंट्रोल पैनल की तरफ नजर डालें तो इसमें अप टू 250 डिग्री सेल्सियस तक आप टेम्परेचर को एडजस्ट कर सकते हो। 0 टू 16 मिनट का टाइमर भी आपको इसमें मिल जाएगा with auto shut off and alarm indicator. दो और दो चार हीटिंग एलिमेंट्स ऊपर और नीचे देखने को मिल जाता है और उन्हें ऑपरेट करने के लिए सिक्स डिफरेंट कुकिंग मोड्स इसके कंट्रोल पैनल में आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें दो स्पेशल मोड्स है जो है कीप वार्म मोड और stay on mode. Keep warm mode आपके पके हुए खाने को ज्यादा देर तक गर्म रखने में मदद करता है और stay on mode time consuming cooking को जल्दी करने में मदद करता है। इस ओटीजी में आपको मोटराइज रोटिसरी का फीचर देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर एक लैम्प भी प्रोवाइडेड है। एक्सेसरीज की बात करें तो baking tray, wire rack, crumb tray, rotisserie tong, Grill and bake tray tong वगैरह वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा। गाइस काफी बढ़िया फीचर्स आपको इसके साथ मिल रहा है, लेकिन एक और फीचर अगर इसमें होता तो काफी बढ़िया होता, और वो है एक कन्वेक्शन फैन। अच्छे क्वालिटी के OTGs के अंदर एक कन्वेक्शन फैन होता है जिससे खाने में इवन हीट डिस्ट्रीब्यूशन होता है। इस OTG में वो फैन आपको देखने को नहीं मिलता, लेकिन अदर देन दैट दो से तीन लोगों की फैमिली के लिए एक बेहतरीन OTG है। ये फिलहाल आपको पाँच हजार पाँच सौ निन्यानवे रुपए में दो साल की वारंटी के साथ मिल जाएगा। साइज के हिसाब से प्राइस थोड़ा कम हो सकता था, लेकिन it is worth the money. Moving on, हमारे लिस्ट में नंबर टू पे है AGARO GRAND Oven Toaster Griller। ये 30 लीटर की कैपेसिटी के साथ आता है। इसकी बॉडी स्टेनलेस स्टील की बनी है और इसके डोर सेक्शन में आपको हीट रेजिस्टेंट टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाता है। इसे कंट्रोल पैनल पर नजर डालें तो 90 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 230 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर एडजस्ट किया जा सकता है। 0 टू 16 मिनट टाइमर देखने को मिलता है with auto shut off and alarm indicator. As usual दो और दो चार हीटिंग एलिमेंट्स मौजूद हैं और उन्हें ऑपरेट करने के लिए सिक्स डिफरेंट हीटिंग मोड्स देखने को मिलता है, जिन्हें आप बेकिंग, टोस्टिंग और ग्रिलिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। Motorised Rotisserie के फीचर इसमें अवेलेबल है और OTG के अंदर एक लैंप भी मौजूद है। गाइस इस OTG में आपको कन्वेक्शन फैन भी देखने को मिल जाएगा फॉर इवन हीट डिस्ट्रीब्यूशन। इसके साथ आपको baking pan, grill plate, crumb tray, rotisserie handle, tray handle और रोटिसरी रॉड जैसे एक्सेसरीज देखने को मिल जाएगा। इस OTG में जो सबसे खास बात है वो है इसका प्राइस। सिर्फ और सिर्फ चार हजार पाँच सौ निन्यानवे रुपए में ये अवेलेबल है with one year of warranty. अगर पाँच हजार रुपए के नीचे आपका बजट है then this is the OTG you should go for. Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, make sure to check it out. और गाइस हमारे लिस्ट में नंबर वन पे जो OTG है वो भी आता है AGARO GRAND की तरफ से। इसकी कैपेसिटी है 40 लीटर। 30 लीटर मॉडल में जो जो फीचर्स और एक्सेसरीज हैं वो सारे के सारे फीचर्स और एक्सेसरीज आपको इस OTG में भी देखने को मिल जाएगा, इसलिए इसे मैं और रिपीट नहीं करूंगा। बस इसका प्राइस थोड़ा ज्यादा है, five thousand nine hundred ninety nine rupees में ये अवेलेबल है एक साल की वारंटी के साथ। But guys this is definitely the best OTG on our list, so मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस OTG को एक बार जरूर चेक कीजिए। So guys this is it for today. कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, विद इन 24 आवर्स में आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और वीडियो पसंद आए तो make sure to like and share and also don't forget to subscribe the channel and hit the bell icon. So आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care.